मुदेल खंड में आज गड़ाधन खूदने और अंध विश्वास का खेल लागातार जारी है ऐसा ही मामला पन्ना जिले से प्रकाश में आया है जहां अमान गंज के ग्राम पाठा के चार मजदूरों को खेत में बारी लगवाने के नाम से मजदूरी कराने ले गए थे और दो मजदूरों को धन खोदने के लिए पन्ना के ग्राम मकरा में एक शिक्षक संतोष मौर्या आधी रात को अपने कार में दो मजदूर पवन और रम्मू अधिवासी को जबरन ले गया अग्याद स्थान पर और उन दोनों से धन खोदने को कहा अंधेरे में खुदाई खोदी रही तब ही रम्मू नाम का मजदूर अचेत हो गया और दूसरा पवन नाम के मजदूर की आखों में दिखना बंध हो गया इसी बीच रम्मू की सांसे चल रही थी कुछ बोल ना सका एक गंभी रूप से घायल हो गया शिक्षक इन दोनों को लाकर अन्य दो मजदूर थे उनके पास छोड़ गया किसी तरह ये मजदूर अपने गाव पहुँचे और कुछ ही देर में रम्मू की सांसे थम गई गाव में मातमसा चा गया गाव के लोग अमान गंज थाना शब लेकर पहुँचे थाने में पहले से ही मौजूद शिक्षक के परिवार और अमान गंज के प्रभाव शाली एवम राजनेतिक लोग बैठे थे पुलिस से पहले ही सार्ट काट हो चुकी थी ऐसा सूत्र बताते हैं और ऐसे आरोप गाव के ही मजदूरों ने लगाए हैं शिक्षक पर जो मजदूरी करने गए थे एक परवन नाम का मजदूर जो अतिगंभीर था उसे परिजन गाव वालों की आर्थिक मदद लेकर कटनी जिला ले गए प्राइवेट होस्पिटल में भरती कराये गया वहाँ सही इलाज नहीं हो रहा था तब ही इसकी जानकारी कॉंग्रेस के प्राइश्टित मजदूर नेता अनिल तिवारी को लगी उन्होंने होस्पिटल पहुँचकर अच्छे इलाज की बात ट्राक्टरों से की वही तिवारी को देख कटनी की मीडिया भी अस्पताल पह प्राइश्टर ने पीडित पवन उस वक्त बोल नहीं पा रहा था और पुलिस ने धमकी भरे लहजे में परिवार के लोगों को समझाया कि इसमें अंगूठा लगा दो तब ही इलाज होगा और पुलिस ने जबरन अंगूठा पकड़ कर दो तीन कागज में लगवा दिये जबकि पवन पड़ा लिखा युवक है वे हस्ताक्षर कर सकता है इस पूरे मामले में अमान गंश टी आई की भूमी का संग्दिक्थ नजर आ रही है बीते दिनों भी अमान गंश थाने का ग्रामेडों ने महिला की मौद के मामले में थाने का घेराव किया था पुलिस ने पन्ना एस पी का कहना है कि इस तरह का मामला प्रकाश में आया है मर्जदूर की मौत साप काटने से हुई है अब देखते हैं आगे क्या जांस में निकल कराता है मध्यप्रदेश से महभूव अली की रिपोर्ड लोग यहां काम करते थे जो गहां पना था हम रहा हम लोग ग फ्र लगा गए हमको और रात को लवा गए और उसको उस्सेव हुए रहत खुदवाय है और फिर हमको अदॉर कैसी में हो गया है आप साजय प्रह्या दरिया में गाएगों आप सो क्या हैं उप्ली एमें पेर बंद गारी तो तो वहाँ धन खुद वायत सर को दरिये से जी जी जान चलेगी सर तो यहां कहां आए हो एस्वी ओपस जमाए बो लेवे सर इंसाफ लेवे सर कटनी में भरती रहे तो जी दसकत करते बनता है जी हाँ तो कटनी में ब्यान क्या दिये थे ब्यान दिये थे सर हमको तो तना होस नी था सर जब अरजद्तियों लोग हमसे दम की हमकी दिये थे के दवाई नहीं होगी सर आपकी हम लोग उनकी तो उनने दम की दिये हमको और कहने लगे के तुम दसकत करो और नहीं तर इसमें अंगुठा लगाओ हमने की सर हम पे अभी हो पर दम से नहीं हम, और आप को करना है तो कहलो, और उनने कहा के चलो, दवाईनी हो गई अब, यहां पर हमको दंकी दिया, हमको दिया, हमाब आपको दिया, हो फिर इतो इत्तिवे उत्तिव चाहा है, बास, इनसाफ चाहिए सर, पुन दसकत कर लेती हो, जी, जबर जबर जखत आज हम लोग माननी बिदायक जी के नितत में पुरिस दीचेक साब से मिलने आये थे ये गिराम पाथा के आदिवासी है निवासी और इनको एक व्यक्ति है संतोस मौर्या जिनको रात को अंधेरे में अपनी बुड़े लो गाड़ी में बिठा के ले गया पता नहीं कहा हुआ ले गया जेंग़ और मना किया खिया तो इसके बाद किया हुई ही पता नहीं है रात को जाके उसने इन दोनों को संदेख संहलत में इनकी घर पर जाकर छोड़ दीया उसके बाद एक घंटे बाद रम्मू जो आदिवासी साथ इसकी मृत्ती हो गई और ये गंबीर हरत में फैस की घरवालों ने इसको कटनी में भरती कराया कटनी में इसको ये पढ़ा लेखा है साक्षारे इसके दस्कत करना आता है पर पुलिस प्रिसासर ने दवा बना के इसके अंगुठा लगवा लिया गया तो उसी संब्ध में आई लोगों ने मानिया इसकी साथ से मिले हैं कि अंद्र वेस्वास की जलते जो रम्मू की मृत्यू ही है इसकी जाच हो और इस पढ़े लेखे व्यक्ति के आपने अंगुठा लगवाया दस्कत को नहीं लिए तक कि वह सक्षम था और ऐसी के जल्द बादी थी कि बुद भूस में नहीं तो आज भी देखिए आप भूस में नहीं है कौन से इंजेक्शन लगा दिए यह भी कंफर्म नहीं है भी इन सारी बिंदों को लेकर हम लोग ऐस्पीसा से बात करें हां रम्मू आदिवासी जो इसके साथ ही भतीजा लगता रिस्ते में तो उसकी मौत हो गई है उसकी मौत कैसे हुई अंद्वेस्वास की जलती हुई क बोलता है बैठके चलो तो इनका रात को कहां में सा नीन लगी है थकी होते हैं मस दूर है दिन भरी तो नहीं चलो दो में काम है कोई इनने सोचा कोई बाहन फस गया इसा कुछ बताया उनको ले गाए फिर अंधिर में जंगल में कहां लेकर इनको पता नहीं है वहाँ पे ए अंकिस सर्मा इंधिर मुद्धे पर बात करने आए हैं क्या मामला है और क्या परिशानिया मामला मैं छे तारी कुप एक ग्राम पाठा कांग गया था मुझी यू जानकारी मिली कि पाठा गामें आदवासियों के साथ कुछ लोग काम करने के लिए इनको ले गए और बाद म इनके बताने अंसार, इनने कहा कि थो हम चार लोग गए थे काम करने के लिए और रात में पता रहें कि हमको आपके सिमरा से बारां बजे करीब दो लोगों को उचाय के ले गए और दो लोग हम वहाँ पड़े रहे जब रात के वह उचार बजी जब आते हैं दो लड़के उनको यहां छोड़ने आते हैं तो बेहोस हालत में थी फिर इनको उन आदमियों ने 200 रुपए दिया कि इसको टेम्पो में चढ़ा के घर में छोड़ाओं तो यह दो लड़के टेम्पो में बैठायके और पाठा ग्राम में छोड़ दिया जैसे टेम्पो से उतारते हैं जैसे एक बेक्त की डेट हो चुकी दूसरा सीरियस था यह ह इनको इनके परजनों ने इनके बाब महताई में कटनी ले गई कटनी में इनका इलाज हुआ और यहां से कुछ देवर आपके आमानगन थाने से बयान आयान के लिए गई तैसीलाय रुहाई के लोकल थे जबकि यह परजन कहरा कि मैं बोला हूं कि मैं अभी बयान देने ला है उन्हें मैटर पहले से आवेदन लिये थे और जब जत्ती हाथ पकड़के मुझसे अउठा लगबाल लिया है जबकि मैं पढ़ा लेखा हूं मैं दस्कत करता हूं अब इनने बताया कि कोई संतोस मौरिया है वही है न भी है और बताया जाता कि इनके पूर्व नगर पंचयत के अध्यक्ष भी थे उनके भाई है और मैं एस्पी साब से यही कहा कि पाठा ग्राम के आदिवासी हैं तीन-चार लोगों को वहां के अमान गंज के संतोस मौरिया है इनको कुछ काम से ले गए थे सेमरा खुर्द वहां उन्हें अपनी खेती वाड़ी का काम करा है इसके बाद दो लोगों को यह कुछ धान और खुदवाने के अंविश्वास के चक्कर में दो लोगों को रात में यह ले गए दूसरी जगह वहां कुछ कि मन में कोई गिल्टी कांसर्स नहीं था तो इलाज करवाना चाहिए था इलाज ना करवाके इनों को उसी हवाले में इनको छोड़ दिये यह विचारे लेकर अमान गज पहुंचे और तुरंत एक आदमी की डेथ हो गई इसके बाद एक सीरियस था कटनी ले जाया गया गय अब तो उसका उचित नहीं रह गया क्योंकि वो तो अब जीवीत है और जीवीत वस्तम अब यहां को बता रहे हैं कि वहां पर पढ़े लिखे होने के बाब यूद भी अउठा लगा गया गया दवाव में बयान दिये गए तो यह सब सारी चीजे बहुत संदिक्द परिस् नगर पंचाय तुप अध्यक्ष रहें अच्छे लीडर है तो उसमें ऐसा लग रहा है कि प्रसासन दवाव में कुछ अच्छी तरीके जाच्ट कर रहा है नहीं कर रहा है जाचने तो साथ साब अब तो मृत पूर्ब कथन जो लिये गए तैसिलदार साब उसका तो कोई अ अधिरता से जाच होने चाहिए दोशी आदमियों को इस पर कारवाई होना चाहिए दंड मिलना चाहिए आनज शुक्ला थाना अमान गुंज का पाठा काओं है वहाँ पे कुछ ग्रामिन व्यक्ति इस्थाने जन प्रतिनिती के माद्यम से अपना आवेदन पत्र का लाकर प्रस्तुत किया था उनका ये कहना था कि एक व्यक्ति की मृत्ति हो गई है इस समंद में हम लोग पहले ही कारवाई कर पॉस्ट मार्टम भी कराया जा चुका है और समंदित व्यक्ति का विश्रप रिजर्व करके एफसल में ड्राफ्ट बना कि इसको बिजवाया भी गया है और इस समंद में एफसल की रिपोर्ट आना बाकी है और साथी साथे इसकी जाच भी थाना मान विंज के माद्यम से की जा रही है कि एसके तरिक के एक और वैक्ति हैं जो कटनी में लाजरत थे और स्वस्टो कर आया वो भी कुर्भ में आपने वियांदर दर्ञ करा चुक है और डीडी में भी उन्हों ने ऑस्थानिये तछिलदार के मार्दिव एनई से एकने बेयांदर्ज करुआ हैं तो उन्होंने जांच में कुछ नए बिंदू प्रकास मेला हैं अभी उन पर हम लोग जांच कर रहे हैं। कुछ सर धन खोदने यह से अंद विश्वास की मामली में मौत हुई है तक उसे पता रहे हैं। पूरू में इस तरह की बात आई थी लेकिन समंधित विक्ति ने सरपदंस के माध्यम से इस परकार की गटना होना और उनका उस्पिटलाइज होना बताया था। यही बात उन्होंने कई बार अपने बेहानों में दी हैं। और उस मंद में थानव परवारी के माध्यम से जाच भी की जा रही है।